नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके और हमारे YouTube channel में। आज के इस YouTube video के माध्यम से हम जानेंगे कि कैसे पीरियड्स को हम जल्दी ला सकते हैं और यदि आपको पीरियड्स में ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, ज़्यादा कष्ट का सामना करना पड़ रहा है, तो कैसे हम उन्हें रोक सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे निवेदन करना चाहूँगी कि आप इस वीडियो के नीचे आ रहे लाल सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिए ताकि ये चैनल आप आसानी से सब्सक्राइब कर सकें। और जैसे ही आप सब्सक्राइब करेंगे आप देखेंगे एक बेल का चिन्ह यानी कि एक बेल का आइकन, आप उसे दबा दीजिए ताकि इस चैनल से संबंधित सारी लेटेस्ट अपडेट, वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे निःशुल्क और हिंदी भाषा में। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि कैसे हम मासिक धर्म को जल्दी ला सकते हैं और यदि हमें ज़्यादा कष्ट हो रहा है तो कैसे उनसे निजात पा सकते हैं। आप अगर मासिक धर्म जल्दी लाना चाहती हैं तो आपको एक कप प्याज का रस और गुड़ मिलाकर उसका सेवन करना है। इससे आपका मासिक धर्म जल्दी आ जाएगा। दिन में नियमित तौर पे आप यदि एक बार छाछ का प्रयोग करती हैं यानी कि एक गिलास छाछ का सेवन करती हैं तो उससे आपका मासिक धर्म नियमित हो जाएगा और वो जल्दी आने लगेगा। चुकंदर का रस और गाजर का रस, इनका सेवन करने से आपका मासिक धर्म जल्दी आने लगता है। जो महिलाएं मासिक धर्म में बहुत ज़्यादा परेशान होती हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा रक्त बहाव होता है, उन महिलाओं को इन चीज़ों का प्रयोग करना है। अनार के सूखे छिलके पीस कर छान कर रख लें। यदि आपको मासिक धर्म में बहुत ज़्यादा समस्या हो रही है तो इस सूखे हुए पीसे हुए छिलके का सेवन करें। इसके अलावा घी, देसी शक्कर और पिसा धनिया, इन तीनों को मिलाकर खाने से अधिक रक्त आना बंद हो जाता है। चावल का पानी और उसके साथ पिसा हुआ धनिया लेने से इतना लाभ होता है कि आपका अधिक रक्त निकलना बंद हो जाता है। ये थे कुछ आसान से तरीके जिनकी मदद से आप अपने मासिक धर्म को जल्दी ला सकती हैं और यदि आपको बहुत ज़्यादा कष्ट हो रहा है तो उन कष्टों से आप मुक्ति पा सकती हैं। हमें पूरी उम्मीद है कि आपको हमारा वीडियो ज़रूर पसंद आया है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आयुर्वेदिक और घरेलू नुस्खों की जानकारी मिलती रहे। हम यहाँ पर रोज़ एक नई होम रेमेडी लेके आते हैं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए।